कहना चाहता हूं, भारतीय जनता पार्टी जहां जहां भी सत्ता में आई, चाहे उत्तर प्रदेश हो, गुजरात हो, महाराष्ट्र हो, राजस्थान हो, मध्य प्रदेश हो, या केंद्र में नरेंद्र भाई की सरकार हो, हर जगह हमने अच्छा परफॉर्म किया है। आप कार्यकर्ता हो इसलिए मैं आपको कहता हूं, किसी भी मतदाता को मिलते वक्त सीना चौड़ा कर कर जाइए। आपके नेतृत्व ने कोई ऐसा काम नहीं किया है जिससे आपको सर नीचा डालना पड़े। हमें पूछते थे कि मंदिर वहीं बनाएंगे, तिथि नहीं बताएंगे। अयोध्या का आंदोलन लेकर हम निकले, हजारों निर्दोष कार्यकर्ताओं पर गोलियां चलाई, सैकड़ों कार्यकर्ता मौत के घाट उतार दिए। क्या दोष था इनका? वो वही चाहते थे कि जहां प्रभु श्री राम का मंदिर हुआ है वहां एक भव्य जन्म हुआ है, वहां एक भव्य मंदिर बने। इतनी ही सी तो मांग थी। और हमें ताने लगाते थे कि हमारा राजनीतिक कार्यक्रम है, कभी मंदिर नहीं बनने वाला है। और आज मैं उनको पूछना चाहता हूं, आप कोई रोक नहीं सके। नरेंद्र मोदी जी ने वहां मंदिर का भूमि पूजन कर दिया है और कुछ ही महीनों में आकाश को छूने वाला गगनचुंबी श्री राम लल्ला का मंदिर वही जगह पे बनने वाला है। ये काम तब होते हैं जब सत्ता की परवाह नहीं होती। मेरे साथ एक बार बोलो, जय श्री राम, जय जय श्री राम। ये काम तभी होते हैं जब सत्ता की परवाह नहीं होती। ये काम तभी होते हैं कुर्सी से सिद्धांत पर ज्यादा प्यार होता है। और ये काम तभी होते हैं अपनी जान से ज्यादा भारत मां का सम्मान प्यारा होता है, तभी होते हैं। एक दूसरा वादा था, गिरीश भाई बैठे हैं, बहुत पुराने कार्यकर्ता है यहां। भारतीय जनता पार्टी ने श्यामा प्रसाद मुखर्जी से लेकर मेरे तक जितने भी घोषणा पत्र बाहर निकाले, सब में एक आता था, हम कश्मीर से धारा 370 को समाप्त कर दी, हम कश्मीर से 35 को समाप्त कर दी। मुझे कई कार्यकर्ता पूछते थे, देश भर में मेरा प्रवास होता कि साहब एक घोषणा पत्र से ये वाक्य कब हटेगा? मैंने बोला आपको क्या आपत्ति है वाक्य से? कि वाक्य से आपत्ति नहीं है, 370 से आपत्ति है, वो कब हटेगा? क्योंकि 2014 में हमारे पूरे बहुमत की सरकार थी, वो पूछते थे। 2019 में आप सबने परिश्रम किया, महाराष्ट्र की जनता ने झोली मोदी जी की कमल से भर दी और पूर्ण बहुमत की फिर से सरकार आई। और 5 अगस्त 2019 को मोदी जी ने संविधान से धारा 370 और 35 को उखाड़ कर फेंक दिया।
और खून का कतरा भी नहीं हुआ, एक गोली नहीं चलानी पड़ी। जो कहते थे खून की नदियां बहेगी, वो देखते ही देखते रह गए। और आज हमारा कश्मीर भारत मां का मुकुटमणि आज भारत के साथ हमेशा के लिए जुड़ गया।
लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए TV1 India live को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।